सो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 10 दिनों में 10 एजेंट्स किस तरह से recruit कर सकते हैं हम। सुनने में डिफिकल्ट लगता है, यस, बट ऑनेस्टली बताऊं जरा भी डिफिकल्ट नहीं है, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपके साथ चार ऐसे कुछ बेहतरीन टिप्स शेयर करने वाला हूं जिनकी मदद से आप भी 10 दिनों में 10 एजेंट्स बड़े आराम से recruit कर पाओगे। लेकिन ये जो चार टिप्स है ना, इन पे आने से पहले हमें थोड़ा सा बेसिक मैथ्स समझना पड़ेगा इसका। और वो क्या है कि अगर मान लीजिए आपको 10 दिनों में 10 एजेंट्स recruit करना है ना, तो वो एक्चुअली होता कैसे है? सिंपल मैथ्स है। देखिए, आप अगर मान लीजिए मुझे 10 एजेंट्स recruit करने हैं और मेरा कन्वर्जन रेशियो जो है ना वो सिर्फ एक परसेंट है, है ना, यानी 100 लोगों को, 100 प्रोस्पेक्ट्स को मैं अगर अप्रोच करता हूं तो उसमें से सिर्फ एक ही बंदा मैं recruit कर पा रहा हूं। यूजुअली बताऊं, इतना बुरा कन्वर्जन रेशियो किसी का होता नहीं है insurance industry में, ज्यादातर लोगों का अच्छा ही होता है। It is almost like ten percent, fifteen percent, twenty percent जैसा होता है। लेकिन अपने क्या करेंगे, अपने वर्स्ट केस सिनेरियो मान के चलेंगे, है ना, कि आपका सिर्फ वन परसेंट जो है कन्वर्जन रेशियो है, राइट। तो आपको कितने प्रोस्पेक्ट की जरूरत पड़ेगी अगर 10 एजेंट्स को recruit करना है तो? आपको 10 एजेंट्स को 10 दिनों में recruit करना है तो आपको 1000 प्रोस्पेक्ट्स की जरूरत पड़ेगी। Am I right? If you agree on this basic simple maths, please write into the comment section I agree. लेकिन होता क्या है पता है, यहीं पे ज्यादातर लोगों की गाड़ी अटक जाती है कि भाई 1000 प्रोस्पेक्ट्स मिलेंगे कहां से। अगर ये मिल गए ना तो 10 एजेंट्स तो मिलने ही मिलने वाले हैं, है ना। So let's understand our four tips जिनकी मदद से ये पॉसिबल हो पाएगा। सो उसमें टिप नंबर 1 है गेट क्लैरिटी। जी हाँ, क्लैरिटी, लेकिन किसमें क्लैरिटी भाई? क्लैरिटी हमें इसमें चाहिए कि पहले आप डिसाइड कर लो कि आपको अपनी टीम में कौन से प्रोफाइल्स को recruit करना है। जी हाँ, क्योंकि insurance industry में ना मैंने बहुत सारे एजेंट्स, बहुत सारे leaders और मैनेजर्स को मैंने देखा हुआ है कि डायरेक्शन लेस घूम रहे हैं। जी हाँ, अगर उनको पूछो क्या प्लान है आपका इस हफ्ते का, इस आज के दिन का, कोई क्लू नहीं होता है उनको, है ना। अपना प्लान कैसे बनाते हैं पता है, जैसे ही ऑफिस पे सुबह जाता है ना, पैंट्री में पहले जाके खड़े रहते हैं, राइट, चाय की चुस्कियां मारते हुए, करेक्ट है, तभी डिसाइड करते हैं कि भाई आज मुझे क्या काम करना है। तब जो आसपास लोग बात करते हैं ना, उसी पे उनका प्लानिंग होता है। जैसे मान लीजिए you know चाय की चुस्कियां लेते हुए आसपास दूसरे जो you know leaders है या मैनेजर्स है वो बात कर रहे हैं कि यार हाउसवाइफ प्रोफाइल, अरे यार क्या काम करते हैं वो, क्या बिजनेस मिलता है उनसे, मैं तो अपनी टीम में हाउसवाइफ प्रोफाइल ही recruit करता हूँ और कोई प्रोफाइल के पीछे जाता ही नहीं हूँ। बस ये सुन लिया, वो दिमाग में प्लान बना लेता है कि भाई आज हाउसवाइफ प्रोफाइल को ही recruit करूंगा मैं। या सो क्या करता है वो, सीधा पूरा दिन हाउसवाइफ प्रोफाइल के पीछे टारगेट करना शुरू कर देता है। वही एजेंट, वही लीडर या मैनेजर अगर मान लो दूसरे दिन सुबह चाय की चुस्कियां लेते हुए you know pantry में कुछ और सुनता है, किसी और मैनेजर को, किसी और लीडर को बोलते हुए सुनता है कि यार रिटायर्ड प्रोफाइल तुमको पता है कितनी प्रोडक्टिव होती है। रिटायर्ड लोगों के पास इतना पैसा होता है ना, क्योंकि रिटायरमेंट का पूरा पैसा एक साथ आ जाता है और बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट करता है यार। उन्हीं को recruit करना चाहिए अपनी टीम में। बिजनेस इतना बढ़िया मिलता है, उनका जो नेटवर्क होता है उसमें भी ज़्यादातर रिटायर्ड लोग होते हैं, तो पैसा ही पैसा होता है उनके पास। बस ये मैनेजर जैसे ही सुन लेता है ना, चाय की चुस्कियाँ लेते हुए वो प्लान बना लेता है कि यार भाई छोड़ो, हाउसवाइफ कल पूरा दिन मेहनत किया ना, कुछ हाथ में नहीं आया, राइट, अपने रिटायर्ड लोगों के पीछे चलते हैं। यस, तो यही हो रहा है। क्या हो रहा है? डायरेक्शन लेस घूम रहे हैं, क्लैरिटी नहीं है। तो इसलिए क्या करना है, सबसे पहले दिमाग में क्लैरिटी आनी चाहिए कि मुझे मेरी टीम में कौन सी प्रोफाइल recruit करना है भाई। यस, तो what I want you to do is अभी पेन और पेपर ले लीजिए और अभी ही आप लिख लीजिए ऐसे चार या पांच प्रोफाइल्स जो आपको अपनी टीम में चाहिए, और बस उन्हीं पे टारगेट कीजिए, बस उन्हीं पे फोकस कीजिए और अपना पूरा स्ट्रैटेजी डिजाइन कीजिए। बिलीव मी, इससे बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है, आपका कन्वर्जन रेशियो अचानक से बढ़ जाएगा। Try it. उसके बाद दूसरा टिप है, स्टॉप प्रीजजिंग पीपल। जी हाँ, अरे यार इतना बड़ा मिस्टेक है ना, सीरियसली बताऊं कि ज़्यादातर leaders और मैनेजर्स को मैंने देखा हुआ है recruitment करने से पहले ही लोगों को है ना प्रीजज करना शुरू कर देते हैं। कैसे पता है? यूजुअली recruitment करते वक्त हम क्या करते हैं, हम एक लिस्ट बनाते हैं या फिर हमारे पास एक डेटाबेस होता है जहां पर जिन पे हमें जिनको हमें अप्रोच करना होता है, राइट। सो ज़्यादातर leaders और मैनेजर जब नया नया शुरुआत करते हैं ना, तो वो हंड्रेड लोगों का अपने नेचुरल मार्केट में जो लोग हैं उनका लिस्ट बनाते हैं, है ना। और लिस्ट बनाते वक्त लिस्ट बनाते वक्त क्या दिमाग में चलता है पता है? ये चलता है उनके दिमाग में कि यार इसका नाम लिखूं, नहीं नहीं यार ये तो you know मुंह पे मना कर देगा, इसका नाम नहीं लिखना है, हाँ मैं उसका नाम लिखता हूँ, वो शायद you know मुझे हाँ बोल देगा। ये करते हैं, करेक्ट है। हमारा नेचुरल मार्केट का जो हम लिस्ट बनाने अगर बैठेंगे ना, वो भी लिस्ट बायस्ड लिस्ट होगा। बायस्ड मतलब उसमें भी हमारा थॉट प्रोसेस बहुत अंदर जाएगा कि ये अच्छा है वो अच्छा नहीं है। यस, यही सबसे बड़ी गलती होती है भाई, आप प्रीजज मत करो, आपको तो सबको अप्रोच करना है, लेट देम से नो। इसका एक बेहतरीन एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं। मान लीजिए आपको एक वेजिटेरियन रेस्टोरेंट शुरू करना है, है ना, और ये जो रेस्टोरेंट है उसका सबसे पहले हम क्या करेंगे, एडवर्टीजमेंट करेंगे, करेक्ट है। हम हमारे पहचान में जितने भी लोग हैं उनको हम बताएंगे कि भाई मैंने वेजिटेरियन रेस्टोरेंट शुरू किया है, उसमें जरूर आओ खाना खाने, राइट। तो आप इस वेजिटेरियन रेस्टोरेंट का जो एड है वो किसको करोगे? सिर्फ वेज खाने वाले लोगों को करोगे या नॉन वेज खाने वाले लोगों को भी करोगे? You tell me that. I am sure आपका आंसर होगा दोनों को करोगे, है ना। क्यों? क्योंकि नॉनवेज खाने जो स्ट्रिक्टली नॉनवेज है ना, उनके भी तो पहचान में कुछ वेजिटेरियन लोग होंगे। अगर आप दोनों को ऐड दिखाते हो अपना या दोनों की तरफ अपना टारगेट, नो मैसेज टारगेट करते हो, तो होगा क्या, वेज वाले लोग तो आएंगे आएंगे ही आएंगे, लेकिन नॉनवेज वाले लोग भी अपने कनेक्ट में, अपने कॉन्टैक्ट में, अपने नेटवर्क में जितने भी वेज वाले लोग हैं ना, उन सबको रेकमेंड करेंगे कि यार इसका मैंने ऐड देखा था। क्या बोलेंगे कि यार मैंने इस रेस्टोरेंट का ऐड देखा था, मुझे लगता है काफी बढ़िया रेस्टोरेंट है, I think you should go and try, It is a pure veg restaurant. होता है नहीं होता है ऐसा, है ना? तो पहले से प्रीजज क्यों करना है यार? अब हम इंश्योरेंस बिजनेस में है और हमें हमारा मार्केटिंग करना है, तो उसके लिए प्रीजज करने की जरूरत नहीं है कि इसको ही मार्केटिंग करूंगा उसको नहीं करूंगा। Do you agree on that? Because यहीं पे ज्यादातर लोग गलती करते हैं। If you agree please write into the chat section I agree. उसके बाद तीसरा टिप है और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, that is stop wasting time during sourcing. जी हाँ, सोर्सिंग में एक बंदा इतना ज्यादा टाइम वेस्ट कर देता है ना कि उसको कन्वर्जन के लिए टाइम ही नहीं मिलता। एक ऑन एन एवरेज स्टडी है insurance industry का, क्या है पता है आपको? हर लीडर, हर मैनेजर जब वो रिक्रूटमेंट करने निकलता है या जो भी अपना काम करता है पूरे साल में, उसमें 80% टाइम अपना सिर्फ सोर्सिंग में वेस्ट कर देता है। 80% टाइम आप सोचो, यानी हर वक्त कुछ ना कुछ ढूंढ ही रहा है। एजेंट ढूंढो, बिजनेस ढूंढो, एजेंट ढूंढो, बिजनेस ढूंढो, यही कर रहा है। Don't you think this is insane? अगर मान लीजिए यही इक्वेशन उल्टा हो जाए, यानी 80% टाइम सोर्सिंग में लग रहा है उसको और बचा हुआ सिर्फ 20% टाइम है ना उसको मिल रहा है कन्वर्जन के लिए। अब आप सोचिए यही अगर इक्वेशन है इसको हम उल्टा कर पाए, आपको 80% टाइम आपको कन्वर्जन में मिले और 20% टाइम में ही आपका सारा जितना भी आपको सोर्सिंग करना है ना वो कंप्लीट हो जाए। Would that be a fantastic way to work? Absolutely, हाँ। लेकिन फिर भी क्या कर रहे हैं लोग आज? आज वही you know जो रिपीटेड, जो पहले से मिस्टेक करते आ रहे हैं ना, पुराने तरीके इज द बेस्ट तरीके सोच वाले लोग है ना, क्या करते हैं, डेटाबेस जैसे ही मिलता है सीधा फोन उठा लेते हैं और फोन उठाने के बाद क्या करते हैं, अपॉइंटमेंट मांगना शुरू करते हैं। अपॉइंटमेंट मिल रहे हैं क्या आजकल? नहीं मिल रहे हैं यार, आपको नहीं, किसी को नहीं मिल रहा है insurance industry में। आपको you know आपको ऐसा लग रहा होगा कि यार ये प्रॉब्लम मेरे ही साथ हो रहा है, मैं जब फोन लगाता हूँ लोग मुझे अपॉइंटमेंट ही नहीं देते हैं, ये क्या हो रहा है? लेकिन ऐसा नहीं है बॉस, किसी को अपॉइंटमेंट नहीं मिल रहा है insurance industry के अंदर। क्यों? क्योंकि मार्केट चेंज हो गया है बॉस। आपको अब ऐसे स्ट्रैटेजीज इंप्लीमेंट करने की जरूरत है जो ज्यादा इफेक्टिव है। You know traditional techniques are not working more, right? बहुत सारे ऑनलाइन ऐसे तरीके हैं जो आप अपना सकते हो जिनकी मदद से ज्यादा लोगों तक पहुंचा जा सकता है। इसका मतलब ये नहीं है कि मैं आपको बोल रहा हूं कि अब तक जितने भी ऑफलाइन तरीके आप यूज कर रहे हो सब बंद कर दो, सब बकवास है, ऐसा नहीं बोल रहा हूं मैं। लेकिन मेरे हिसाब से आपका अब काम करने का तरीका होना चाहिए 80% online and 20% offline. Yes, अगर ये इक्वेशन लेके चलोगे ना बॉस, बहुत अच्छा बिजनेस चलेगा आपका। सो अगेन सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि सर फिर ऑनलाइन लोगों को ढूंढा कैसे जाए, क्योंकि मुझे यही नहीं आता, राइट? एक बहुत ही सिंपल तरीका है, मैं आपको दिखाता हूं कि ऑनलाइन लोगों को अगर कोई भी प्रोफाइल आपके दिमाग में जो है उसको आपको ढूंढना है आप ही के शहर में, तो आप कैसे ढूंढ सकते हो। तो उसके लिए करना क्या है, हमें सिर्फ हमारे फेसबुक पे जाना है। यस, फेसबुक पे आ चुके हैं हम। फेसबुक पे जैसे ही आप लॉगिन करोगे ना, मैंने अभी अपने अकाउंट में लॉगिन कर दिया है, राइट? अब जैसे ही आप फेसबुक पे आओ, अपने you know account पे लॉगिन करोगे, पहले क्या करना है, आपको सर्च बटन ढूंढना है। अगर मोबाइल पे आप you know इसको सर्च बटन को ढूंढ रहे हो तो प्रोबेबली आपको टॉप राइट साइड पे दिखेगा। अगर आप डेस्कटॉप या लैपटॉप पे इसको सर्च कर रहे हो तो आपको टॉप लेफ्ट साइड पे सर्च बटन दिखेगा। ये सर्च बटन जो है ना, मैंने जूम कर लिया है, देखिए ये वाला है ना, इस सर्च बटन को आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपको अपना सिंपल प्रोफाइल ढूंढना है। कैसे प्रोफाइल ढूंढते हैं आप ही के शहर में, वो सिखाता हूं मैं आपको, right. Let's say for example I am searching housewife profiles, right, H O U S E W I F E housewife in let's say Mumbai. Mumbai में मैं हाउसवाइफ प्रोफाइल ढूंढ रहा हूं। मैंने सर्च बटन दबा दिया है, टाइप करके एंटर बटन जो होता है प्रेस कर दिया है। अब मैं क्या कर रहा हूं, हाउसवाइफ प्रोफाइल में जितने भी you know जो भी रिजल्ट मुझे दिख रहा है ना, it is not a proper result, right, लेकिन मैं आ, क्योंकि ऑल पे क्लिक किया हुआ है यहाँ पे। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पर पीपल पे क्लिक करूंगा और जैसे ही पीपल पे क्लिक करता हूं, मुझे जितने भी हाउसवाइफ प्रोफाइल्स है वो सारे मेरे सामने आ जाता है। Now I just need to know how to connect with them. Yes, ये सारे हाउसवाइफ प्रोफाइल मेरे लोकल एरिया में, if I am living in Mumbai तो मेरे लोकल एरिया में ये सारे हाउसवाइफ प्रोफाइल है जिनको मैं कनेक्ट कर सकता हूँ। देखिए मैं स्क्रॉल डाउन करते जा रहा हूँ, करते जा रहा हूँ, लेकिन लिस्ट है कि खत्म नहीं हो रहा, right. So this is the simplest way wherein you can you know find any profile from your local area. Amazing, you agree on this? If yes, please write into the chat section, I agree. By the way, अगर आपको ये तरीका और इससे बेहतरीन और क्या हो सकता है, कैसे इन लोगों को अप्रोच करना है, ये सारी चीजें भी अगर आपको सीखना है ना, तो मैं इसी टेक्निक को और बेहतरीन तरीके से किस तरह से इंप्लीमेंट किया जा सकता है वो सिखाने वाला हूं मेरे FREE Webinar में, जिसका नाम है Auto-Lead Mastery, जो इस Sunday को मैं करने वाला हूं। और इस वेबिनार में सिर्फ 90 मिनट्स में सिखाने वाला हूं कि इस स्ट्रैटेजी को इंप्लीमेंट कैसे किया जाता है, यानी सोशल मीडिया के माध्यम से कैसे प्रोफाइल्स को ढूंढा जाता है, उनको अप्रोच कैसे किया जाता है और सीधा उनके साथ अपॉइंटमेंट कैसे बुक की जाती है। Super fantastic, yes. So simple है। इस वेबिनार में you know आने के लिए आपको क्या करना है, नीचे मैंने एक लिंक दे दिया है, उस पर आप क्लिक कीजिए, अपने आप को Register कीजिए और लास्ट में आपको एक ग्रुप का इन्विटेशन मिलेगा, that is you know my inner circle group. आप उसमें ज्वाइन हो जाइए, उसी ग्रुप में मैं वेबिनार का लिंक शेयर करने वाला हूं आप लोगों के साथ। यस, FREE Webinar है भाई और 90 मिनट्स के अंदर ये सारी चीजें सीखने वाले हो। यार इंटरेस्टिंग लग रहा है तो अभी ही उसको Register कीजिए। तो ये हो गया तरीका सोशल मीडिया के माध्यम से भी लोगों को ढूंढने का, सोर्सिंग करने का, राइट। उसके बाद हमारा टिप नंबर 4 है clarify your message. Super duper important. क्यों पता है? क्योंकि आधे से ज्यादा जो जनता insurance industry में काम कर रही है ना, उनको यही नहीं पता है कि हमारा मैसेज सामने वाले तक किस तरह से क्लियरली पहुंचाना है। बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है जो भी बात करते हैं उसमें, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है जो भी हम सोशल मीडिया में पोस्ट कर रहे हैं उसमें, और बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन होता है जब हमारे ऑफिस पे प्रोफाइल्स आते हैं, हम उनको जब सेमिनार या प्रेजेंटेशन में बिठाते हैं और फिर जो बात करते हैं ना, that is totally confusing.
और इसी वजह से तो लोग रिक्रूट नहीं हो रहे हैं। एक आपको एग्जाम्पल देता हूं, जब भी आप किसी प्रोफाइल के साथ बात कर रहे हो ना, सबसे पहले ये सोचो कि भाई वो प्रोफाइल आपकी टीम में क्यों ज्वाइन करेगा। सिंपल सवाल है यार, लेकिन ये सिंपल सवाल अगर आप अपने आप को पूछोगे ना, आपको बहुत ही प्रोडक्टिव जवाब मिलेंगे। ऑनेस्टली मान लो मुझे मेरी टीम में हाउसवाइफ को रिक्रूट करना है आज, ठीक है, हाउसवाइफ प्रोफाइल जो है मेरी टीम में क्यों ज्वाइन करेगी? क्या उसके पास और कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है, या पूरी दुनिया में सिर्फ मेरी ही अपॉर्चुनिटी है जो उसके लिए बेहतरीन है, या मेरी अपॉर्चुनिटी से वो ज्यादा पैसा कमा सकती है? ऐसा कुछ नहीं है, right? You also agree on that. Then why should that profile join your team and why should that profile join insurance industry? Simple logic लगाओ बॉस, सिंपल लॉजिक। देखिए क्या करना है, हाउसवाइफ प्रोफाइल के साथ जब भी आप बात करते हो ना, उनके साथ हमेशा दूसरी जो अपॉर्चुनिटीज उनके पास अवेलेबल है ना, उनके साथ उसका कंपैरिजन कीजिए। आपकी अपॉर्चुनिटी का दूसरी प्रोफाइल्स के साथ, दूसरी अपॉर्चुनिटीज के साथ कंपैरिजन कीजिए और उसको बताइए कि दूसरी अपॉर्चुनिटीज में कितनी ज्यादा मेहनत है, कितना ज्यादा फेल होने के चांसेस है, कितना ज्यादा इन्वेस्टमेंट है और प्रॉफिट का कोई गारंटी नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल हाउसवाइफ प्रोफाइल कौन कौन से you know तरीकों से पैसा कमा सकती है। वन, लेट्स से ट्यूशन पढ़ा लिया बच्चों को, राइट? पार्ट टाइम बेसिस पे ज्यादातर हाउसवाइफ के पहले दिमाग में यही आता है कि आसपास के जो बच्चे हैं उनको मैं ट्यूशन पढ़ाऊंगी और अच्छा पैसा कमाई हो जाएगी मेरी, यस। लेकिन होता है क्या हर बार ऐसा नहीं होता है, because everyone does not have that teaching skills. इसलिए you know, और आपका इंप्रेशन जो है आसपास की सोसाइटी में, आप किस तरह से, कितना आपको एक्सपीरियंस है, उसी पे, उस पे भी तो डिपेंड होता है ना। सो आसपास you know, भले आपने एक बड़ा बोर्ड लगा दिया है अपने घर के बाहर, अपने you know main gate के बाहर, लेकिन फिर भी स्टूडेंट्स मिलते नहीं हैं। और एक कोचिंग क्लास को शुरू करने के लिए अगर आप घर के अंदर ही कर रहे हो तो वैसे कोई इन्वेस्टमेंट नहीं होता, लेकिन मान लो आप सोच रहे हो उसको एडवर्टाइज करने का, तो बहुत बहुत खर्चा होता है। एडवर्टाइजमेंट के बगैर आपको स्टूडेंट्स मिलने नहीं वाले हैं, राइट? और उसके बाद ट्यूशन पढ़ाने के लिए भी शायद मान लो आप बेंचेस वगैरह में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो या स्मार्ट बोर्ड खरीद रहे हो आप, वॉट एवर, क्योंकि आज सिंपल नॉर्मल जो ट्यूशन है ना उसमें ज़्यादातर पेरेंट्स भेजते नहीं है पढ़ाने के लिए, राइट? उनको स्मार्ट चीज़ें चाहिए, राइट? तो दैट अट्रैक्ट्स मोर स्टूडेंट. तो अगर आप ये सारी चीज़ें करनी है तो obviously there has to be an investment going in, right? लेकिन ये सब ताम झाम करने के बाद भी what is the percentage of guarantee that you will succeed? आपके पास ऐसा कोई मेंटोर होता है क्या हमेशा कि आपको बताएगा कि यार आप ये करो तो सक्सेस होगा, मिलेगा, आप वो करोगे तो फेलियर होगा? ऐसा कोई मेंटोर मिलता नहीं है, राइट? देन टिफिन सर्विसेज ज़्यादातर यही करता है ना। बताओ उनको कि रॉ मटेरियल खरीदने में कितना खर्चा होता है, बताओ उनको कि टिफिन सर्विस में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको ऐसे क्लाइंट मिलने चाहिए, आपको ऐसे you know लोग जो टिफिन सर्विस आपके साथ बुक करें, ऐसे बहुत कम होता है। You know कितने लोग आपको मिलेंगे जो हॉस्टल्स में रह रहे हैं या फिर you know जिनको खाने पीने का प्रॉब्लम है वगैरह वगैरह। एंड ऑनेस्टली बताऊं, इतना ज़्यादा कॉम्पिटिशन है ना इसमें टिफिन सर्विस में कि अगर आपने एक सैलड भी you know कम दे दिया या एक पापड़ भी कम दे दिया ना, दूसरे दिन आपका टिफिन बंद हो जाता है, right? This is what we see practically, isn't it? So there is struggle into this. और टिफिन सर्विस को, टिफिन सर्विस में अच्छी कमाई होने के लिए आपको पाँच दस अगर कॉन्ट्रैक्ट मिलेंगे ना शुरुआत में, तो you will be definitely go in losses because खर्चा ही ज़्यादा होता है, है ना। To come into profit there is a threshold, एक थ्रेशोल्ड होता है, उतने क्लाइंट्स अगर मिलेंगे तो उसके ऊपर फिर आप you know profit कमा पाओगे। सो टिफिन सर्विस के साथ कंपेयर कर सकते हो। फिर Tupperware business, jewellery making business, जो घर में बैठ के भी ज्वेलरीज बनाते हैं, राइट, वगैरह वगैरह। कई हाउसवाइफ्स ये सोचते हैं कि घर पे बैठ के मैं कपड़े भी बेच सकती हूँ, यानी you know society में मैंने कहीं से बल्क में साड़ियाँ लेके आ गई या ड्रेसेस लेके आ गई और मैंने अपनी सोसाइटी में जितनी हाउसवाइफ्स है उनको बेचना शुरू कर दिया। हाँ, कर सकते हो, why not, you can do that business. लेकिन सोसाइटी के अंदर कितनी बार बेचोगे? You imagine that, yes, क्योंकि एक बार आपसे खरीद लिया, दो बार आपसे खरीद लिया, चलो रिलेशनशिप में तीन या चार बार भी खरीद लिया, लेकिन बाद में every time you know your society housewives will not come to you whenever they are in need of buying any different clothes, right? So ये जो you know इसमें भी बहुत ज़्यादा सेल्स करना पड़ेगा आपको, इसमें भी बहुत ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा, ये पार्ट टाइम में होने वाले काम नहीं है, करेक्ट है। So that's why this kind of business is also very expensive, challenging, failure ज़्यादा होते हैं वगैरह वगैरह। चॉकलेट मेकिंग वगैरह वगैरह, बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस हैं हाउसवाइफ्स के साथ, हाउसवाइफ के पास जो you know वो ऑप्ट करती है अच्छा पैसा कमाने के लिए पार्ट टाइम बेसिस पर, बट ऑनेस्टली ज़्यादातर you know opportunities में उनको फेलियर मिलता है या फिर you know profit नहीं होता है वगैरह वगैरह। So the best way is to not talk about insurance. समझ रहे हो बात को, you know ये पॉइंट समझ रहे हो आप? मैंने ना अभी इतना जो एग्जाम्पल दिया सिर्फ हाउसवाइफ को you know profile को लेके, मैंने इंश्योरेंस का आई भी नहीं बोला, लेकिन इतनी भी अगर मैं बात कर लूँगा ना किसी हाउसवाइफ के साथ, ऑनेस्टली बताऊं वो रेडी हो जाएगी मेरी टीम में काम करने के लिए, because she knows that I have an experience of every business that a housewife can start, है ना। और इसलिए जब मैं उसको कुछ चीज़ रिकमेंड कर रहा हूँ तो ये सारे ऑप्शंस कंपेयर करने के बाद कर रहा हूँ। Imagine that, and this is what people want, जो हम दे नहीं रहे हैं यार। लीडर्स, मैनेजर्स जागो, insurance industry में क्या कर रहे हो यार? वही घिसी पिटी लाइनें जो कंपनी ने सिखाई हुई है ना, उसको मस्त इस्तेमाल करो यार, लोग बोर हो गए उससे। यही लॉजिक आप अब सोचो एच एन आई प्रोफाइल के लिए, इसी लॉजिक से आप सोचो मान लीजिए रिटायर्ड प्रोफाइल के लिए। एंड मैं तो बोलता हूँ यही लॉजिक आप इस्तेमाल कर सकते हो इवन सेल्स के लिए, बिजनेस के लिए। Why a client should invest in your company, why a client should invest in your product, why a client should invest with you. इन चीज़ों पे आप सोचोगे ना, आपको बहुत अच्छा कंटेंट मिलेगा लोगों के साथ बात करने के लिए। बट प्रॉब्लम यह है, जो बेसिक इंपॉर्टेंट सवाल जो है ना, आज insurance industry में हर लीडर, हर मैनेजर को अपने आप को पूछना चाहिए, वो पूछता ही नहीं है, लॉजिकली सोच ही नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि कंपनी ने ही इतना ब्रेन वॉश करके रखा हुआ है कि नहीं यही इस्तेमाल करो, इसी तरह से काम करो तो ही रिजल्ट मिलेगा। नहीं हो रहा है बॉस। अगर रिजल्ट मिलता तो आपके कंपनी में जितने भी मैनेजर्स, जितने भी leaders हैं ना, सब टॉप परफॉर्मिंग होते हैं, इजंट इट? सब टॉप परफॉर्मिंग। या अगर कंपनी की ही स्ट्रैटेजीज यूज करके रिजल्ट मिलता तो। लेकिन हो रहा है क्या ऐसा? नहीं हो रहा है। There are hardly one और two people who are top performers in your branch. Am I correct? सही बोल रहा हूँ? If yes, you know, write in the comment section I agree. So 10 दिनों में 10 एजेंट्स को recruit करना बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है, प्रोवाइडेड ये 4 टिप्स आप अपने दिमाग में बिल्कुल भी फिट कर लो और जिस तरह से मैंने सोर्सिंग करना सीखा है ना, उसी तरह से सोर्सिंग करो लोगों का। बिलीव मी, अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। और आगे अप्रोच अप्रोच भी सीखना है तो ऑब्वियसली मेरे FREE Webinar में मैं सिखा रहा हूँ, उसमें आ जाओ, उसमें सीख लो, क्योंकि थोड़ा सा ज़्यादा डिटेल, ये 10 मिनट का वीडियो जो मैं बनाता हूँ ना यूट्यूब पे, इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं बता सकता, राइट? क्योंकि लोग इतना लंबा वीडियो देखते नहीं है। So honestly come into that webinar, I will teach you fantastic techniques which you can implement very easily, जो आप घर पे बैठ के भी, अपने ऑफिस पे बैठ के भी 10 मिनट में इंप्लीमेंट कर सकते हो और अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं। सो, 10 दिनों में 10 एजेंट्स बहुत ईजी होता है। अपने दिमाग में सिर्फ वो डर निकाल दो कि यार ये मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, राइट? अच्छा, डर की बात कर रहे हैं ना, तो उससे मुझे याद आया कि एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो मैंने फियरलेस एजेंट पे क्रिएट किया हुआ है। जी हाँ, उसका टाइटल ही है फियरलेस एजेंट। तो अगर आपको बिजनेस करने में आपके एजेंट को बहुत ज़्यादा डर लग रहा है insurance industry में ना, तो आपको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए। उसका लिंक मैंने बाय the way यहाँ पे नी-, you know दे दिया है, इस पर क्लिक कीजिए आप और इस वीडियो को देखिए। और insurance industry में अगर आपको recruitment में या बिजनेस में एक्सेल करना है तो और एक वीडियो मैंने यहाँ पे लिंक कर दिया, इसको भी क्लिक करके जरूर देखिएगा। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर देना, और चैनल के सपोर्ट के लिए इसको सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। और हाँ, वो बेल आइकन प्लीज क्लिक कीजिएगा। You so much for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।